नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel eudemonia classes पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी बहादुर महिला की कहानी जिसने breasttax जैसी कुप्रथा से मुक्ति पाने के लिए अपने स्तन तक काट दिए थे। जी हाँ, नंगेली की कहानी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो 19वीं सदी की बात है जब मौजूदा जाति व्यवस्था महिलाओं के प्रति बेहद दमनकारी थी और पुरुषों के अहम को हवा देने के लिए महिलाओं को भद्देपन का सामना करना पड़ता था। केरल के travancore के शासनकाल में निम्न जाति नायर की महिलाओं को कमर से ऊपर बदन को कपड़े से ढकने का अधिकार नहीं था, यानी उन्हें अपना स्तन खुला ही रखना होता था। ये महिलाएँ अंध अर्धनग्न अवस्था में ना रहकर यदि कपड़े से अपना स्तन ढकती थी तो उन्हें breasttax यानी स्तन कर देना होता था, जिसे मुलाकरम कहा जाता है या जिसे मुलाकरम कहा जाता था। तो दोस्तों, ये एक प्रिंसली स्टेट था ब्रिटिश राज में travancore, ठीक है, जहाँ पर राजा के जो कलेक्टर थे वो घर घर जाके जो है, जो महिलाएँ, जो निम्न जाति दलित स्त्रियाँ अपना जो स्तन है ढकना चाहती थी, तो राजा के कलेक्टर उनके घर घर जाके जो है उनके स्तन को छूकर, है ना, उसके आकार को देखकर उसी के हिसाब से जो है टैक्स लिया करते थे, यानी जितना बड़ा उनका स्तन होगा उतना ही ज़्यादा उन्हें टैक्स देना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये बात और भी ज़्यादा शर्मिंदा करने वाली है कि ये breasttax जो है वो महिलाओं के स्तन के आकार के आधार पर लिया जाता था। स्तन का आकार जितना बड़ा टैक्स भी उतना ही अधिक होता था। तो वास्तव में जो breasttax है वो निचली जाति की महिलाओं के लिए अपमानजनक था, क्योंकि इस कारण दूसरों के बीच सम्मानपूर्वक जीने के अधिकार से वो वंचित हो गई थी पूरी तरह से। breasttax उनकी गरिमा और उनकी गोपनीयता पर हमला था, क्योंकि वहाँ पर क्या था कि जो आ, जो आ, अमीर स्त्रियाँ थी, जो ऊँची कास्ट की स्त्रियाँ थी, वो तो अपने कपड़े पहन सकती थी, पूरे अपने आप को ढक सकती थी, है ना, लेकिन जो नीची जात की स्त्रियाँ हैं, दलित स्त्रियाँ हैं, वो अपने ब्रेस्ट को नहीं ढक सकती थी। तो यहाँ पर जो मेन पॉइंट है वो ये है, ठीक है, वहाँ पे कपड़ा पहनना जो है वेल्थ का सिंबल माना जाता था। तो एक दिन ऐसे ही नंगेली जो है वो कहीं जा रही थी, तो कुछ लोगों ने उसे मतलब बहुत गंदी नज़र से घूर कर देखा। हालांकि वो भी एक निम्न जाति की थी, है ना, जो कि जो कि इझावा इझावा कम्युनिटी से थी, ठीक है, निम्न जाति की इझावा कम्युनिटी से थी। तो वो लोग उसको बहुत गंदी नज़र से देख रहे थे, तो ये उससे सहा नहीं किया, तो उसने अपने पति से इस बारे में बात की कि इसके विरुद्ध जो है हमें कुछ करना चाहिए, ठीक है। तो नंगेली और उसका पति जो है वो एक छोटे से तटीय गाँव में चेरथेला में रहते थे। वह खेतीहर मजदूर के रूप में काम करते थे और नारियल के पेड़ों से रस इकट्ठा करते थे। नंगेली दलित थी, जो कि इजावा समुदाय से थी, जैसे कि मैंने आपको बताया। उसने न केवल अपने लिए बल्कि सभी श्रमिक दलित महिलाओं के लिए आवाज़ उठाई। उनके विरोध ने उस आ, उनके क्षेत्र में विद्रोह की चिंगारी जलाने में मदद की। तो नंगेली ने महसूस किया कि उनके समुदाय के साथ अन्याय हो रहा है। टैक्स के बोझ के कारण उनके पास दिन के अंत में खाने के लिए भी मुश्किल से मुट्ठी भर चावल का इंतजाम हो पाता था। तो आसपास की महिलाओं की स्थिति, आसपास की जो महिलाएं थीं उनकी स्थिति भी दिन प्रतिदिन दयनीय यानी ख़राब होती जा रही थी और नंगेली का अन्यायपूर्ण और अपमानजनक टैक्स के खिलाफ गुस्सा फूट पड़ा था। तो वो पति से उसने बात की और निर्णय लिया कि किसी ना किसी को तो आवाज़ उठानी ही पड़ेगी। तो पति ने नंगेली के विरोध में साथ देने का फैसला लिया। उसने कहा ठीक है, हम करेंगे, मैं तुम्हारा मैं इस इस कदम में तुम्हारे साथ हूँ। तो अगले ही दिन से नांगेली ने क्या किया, अपना स्तन ढकने लगी। तो जो नंगेली का ये कदम था वो सामंतवादी समाज के पुरुषों को उनके मुंह पर करारे तमाचे जैसा था।
बात आगे पहुंची, फिर नांगेली और उसके पति से breasttax की मांग की जाने लगी। एक महीने बाद अधिकारी टैक्स लेने घर पर आ धमके। नांगेली का स्तन मापा गया। इसके बाद नांगेली घर के भीतर गई और चाकू से उसने अपने दोनों स्तन काट कर केले के पत्ते पर लेकर बाहर आ गई और टैक्स अधिकारी के होश उड़ गए और वो डर कर भाग गए। कुछ देर ही बाद नांगेली की मृत्यु हो गई, लेकिन उनके उस इस साहसिक कदम ने समाज की अन्य महिलाओं को हिम्मत दी। कहते हैं कि जब नंगेली नांगेली की मृत्यु हो गई तो उसकी जब चिता जलाई जा रही थी तो उसी में जो उनके पति थे वो भी जो है उसमें सती हो गए। कहते हैं कि ये इतिहास इतिहास में ये पहला पहला ऐसी बार हुआ था, मतलब इतिहास के ये पहले वो पुरुष थे जिन्होंने अपनी पत्नी के लिए जो है सती हो गए थे, है ना, इतना ज़्यादा प्यार वो उनसे करते थे। तो इस तरह जो है 26 जुलाई अठारह सौ उनसठ को राजा के एक आदेश के जरिए महिलाओं के ऊपरी वस्त्र ना पहनने के कानून को बदल दिया गया और इस तरह नांगेली के बलिदान से महिलाओं ने अपना हक छीनकर हासिल किया कर लिया। तो इस तरह से जो है नंग नांगेली का जो बलिदान है वो बेकार नहीं किया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि मेरी स्क्रीन पर कि नांगेली ने अपना स्तन काट कर फिर केले के पत्थर पर पत्ते पर उन ऑफिसर्स के सामने रख दिया था कि तुम कि मेरे पास पैसे तो हैं नहीं तुम्हें देने के लिए, तो तुम एक काम करो मेरा ये स्तन ले जाओ। तो यही सब देख के वो जो है वहाँ से डर के भाग जाते हैं। लेकिन फिर इसके विरुद्ध बहुत ज़्यादा चिंगारी है ना फैली, लोगों में गुस्सा पनपा, विरोध पनपा, लोगों ने विरोध किया, स्त्रियों ने विरोध किया। फिर इसका परिणाम ये निकला कि जो राजा थे उन्होंने आदेश पारित कर दिया कि ये कानून ख़त्म कर दो, अब सभी जो महिलाएं हैं वो अपने स्तन को ढक सकती हैं। तो इस तरह आज उस गांव को जहां नंगेली रहा करती थी उसे मुलाची पराम्बू कहा जाता है। मुलाची पराम्बू का शाब्दिक अर्थ है महिलाओं के स्तनों की भूमि। तो दोस्तों आशा करती हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, ठीक है। क्या कहानी थी? नंगेली की कहानी थी, जिसने स्तन जैसी स्तन कर जैसी कुप्रथा पर लगाम लगाने के लिए अपना बलिदान बलिदान दे दिया, ठीक है। स्तन कर जिसे मुलाकरम कहा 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 जाता था, और आज उस गांव को क्या कहा जाता है? मुलाची पराम्बू, जिसका शाब्दिक अर्थ है महिलाओं के स्तनों की भूमि। केरल के travancore राज्य की कहानी है ये, ठीक है, जो ब्रिटिश राज में एक प्रिंसली स्टेट हुआ करता था। तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.